नमस्कार दोस्तों, Diksha ki rasoi में आपका स्वागत है। आज हम बनाएँगे चटपटे सूखे चने, जिसके लिए सबसे पहले मैंने 250 ग्राम चने ले लिए हैं। इनको अच्छे से धोकर रात को भिगोकर रख दिया था। सुबह मैंने इनका जो बचा हुआ पानी था वो निकाल दिया है और अब हम इन चनों को कुकर में डालेंगे बॉईल करने के लिए। चने कुकर में डालने के बाद अब हम इसमें एक गिलास पानी डालेंगे और एक चम्मच नमक डाल देंगे। अब हम कुकर को बंद कर देंगे और एक सीटी आने तक चनों को पकाएँगे। ये देखिए हमारी एक सीटी आ गई है। अब हम गैस को कम कर देंगे। गैस को कम करके 15-20 मिनट तक चनों को फिर से पकाएँगे। 15-20 मिनट हो गए हैं। अब हम गैस को बंद कर देंगे और जब तक कुकर की गैस निकलती है तब तक हम मसाले तैयार कर लेते हैं। सबसे पहले मैंने एक कटोरी ली है, इसमें एक चम्मच से थोड़ा कम नमक डाला है, आधा चम्मच मैंने लाल मिर्ची डाली है और डेढ़ चम्मच धनिया डाला है और आधी चम्मच हल्दी पाउडर डाला है। अब हम मसालों में थोड़ा सा पानी डाल के और इनको अच्छे से मिक्स कर लेंगे। ये हमारे मसाले मिक्स करके तैयार कर लिए हैं और इधर हमारे चने भी पककर तैयार हो गए हैं। अब हम गैस पे कढ़ाई रखेंगे और इसमें मैंने आधे कप से थोड़ा सा ज़्यादा सरसों का तेल लिया है। तेल गरम हो रहा है। तेल गरम होने के बाद इसमें एक चम्मच जीरा डाल देंगे और एक चौथाई चम्मच हींग डाल देंगे। हींग और जीरा अच्छे से चटक के तैयार हो गए हैं। अब हम इसमें जो मसाला तैयार किया था वो डालेंगे और अच्छे से मसाले को मिला देंगे। थोड़ा सा मसाला कटोरी में और बच गया था तो उसमें मैंने थोड़ा सा पानी डाल के ऊपर से और डाल दिया है और इसको अच्छे से मिला देंगे। अब मसाले को पकने के लिए हम एक दो मिनट तक रखेंगे।
अब हम मसाले को फिर से चला देंगे और देखिए हमारा मसाला पक गया है। अब हम इसमें एक चम्मच गरम मसाला डालेंगे, एक चम्मच अमचूर पाउडर डाला है और थोड़ी सी मैंने कसूरी मेथी डाली है। इनको भी मिला देंगे, अच्छे से मिला दिया है। अब हम इसमें जो चने थे बॉईल किए हुए, वो छलनी से छान कर उनका पानी निकाल दिया था और वो डाल दिए हैं। इनको हम अच्छे से मसालों के साथ मिक्स कर लेंगे और दो मिनट के लिए ढककर फिर से पकाएँगे, जिससे कि हमारे सारे मसाले अच्छे से चनों के अंदर बैठ जाएँ। ये दो मिनट और पका लिया हमने चनों को और देखिए हमारे चने बनके तैयार हो गए, सारे मसाले अच्छे से रेडी हो गए हैं। अब हम कढ़ाई इसमें हरा धनिया डालेंगे, जो मैंने पहले ही काट के रख लिया था। गैस को बंद कर देंगे और धनिया को अच्छे से मिला लेंगे। अब हम कढ़ाई को गैस से नीचे उतार लेंगे और मैं एक कटोरी में सर्व करूँगी। ये देखिए मैंने चने एक कटोरी में निकाल लिए हैं और इसके ऊपर मैंने थोड़ा सा हरा धनिया डाल दिया है सजाने के लिए। देखिए हमारे चने बन के तैयार हैं। अगर मेरा वीडियो पसंद आए तो लाइक, सब्सक्राइब ज़रूर करें। धन्यवाद।